कब लगेगी सरकारी नौकरी, कब हमारा भाग्योदय होगा? ऐसे ढेरों सवाल अक्सर मुझे कमेंट में और मेरे व्हाट्सएप पे आपसे बहुत सारे मिलते रहते हैं। जय श्री कृष्ण, मैं हूं रविंद्र और आप बने हुए हैं Tantra Of India पर। दोस्तों, जो आपके सामने प्रश्न लिखा हुआ है ना, ये सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला प्रश्न है कि कब हमारी नौकरी लगेगी सर, कब सरकारी जॉब लगेगी, या कब हमारा व्यवसाय चलेगा, व्यापार के कब योग बनेंगे। तो इस तरीके के हमें बहुत सारे कमेंट मिलते हैं। तो आज इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कुछ ऐसा जिसे आप देखकर ये समझ सकेंगे कि आपके जीवन में भाग्य परिवर्तन कब हो सकता है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। पहली बार आए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए, तो महिला अपना लेफ्ट हैंड देखें और पुरुष अपना राइट हैंड देखें, ठीक है। और दोनों हाथों को देखकर ही कोई सही डिसीजन हो पाता है, वो मैं बाद में बताऊंगा कि वो कैसे आप डिसाइड करेंगे। तो नौकरी या भाग्योदय दोनों चीजों को यहाँ मिक्स करके चलेंगे। जैसे हो सकता है कि आप व्यवसाय कर रहे हो तो व्यवसाय में तरक्की कब आएगी या हमारा व्यवसाय बेहतर कब होगा, और अगर आप जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आपको किस उम्र में या किस समय पर जॉब मिलेगी। खासकर बहुत सारे लोगों की इच्छा होती है सरकारी जॉब की, गवर्नमेंट जॉब की, तो वो कब लगेगी वो इस वीडियो के माध्यम से हम थोड़ा बताने की आपको कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले किसी दिन सुबह खाली पेट आप अपने हाथों का निरीक्षण कीजिएगा। खाली पेट होने पर जो हमारी रेखाएं होती हैं वो सही होती हैं सुबह सुबह। उसके बाद दिन में उनमें जो है परिवर्तन हो जाता है, तो सही डिसीजन आपको सुबह ही मिल पाएगा। तो सुबह सबसे पहले हाथों को अच्छे तरीके से धोइए और फिर आपको जो चिन्ह देखने हैं वो मैं बताऊंगा। पहले मैं कुछ चिन्ह बना लेता हूं। ये सबसे पहले हम बना रहे हैं लाइफ लाइन, इसे हम जीवन रेखा बोलते हैं। ये माइंड लाइन यानी कि मस्तिष्क रेखा, ये है हार्ट लाइन हृदय रेखा, विवाह रेखा, और यहां से हमारी गई है फैट लाइन यानी कि भाग्य रेखा। ठीक है, मैं थोड़ा सा लिख दूं। ये पहली है हमारी जीवन रेखा या लाइफ लाइन, ठीक है। ये है हमारी मस्तिष्क रेखा या माइंड लाइन, ये हमारी हृदय रेखा है और ये है हमारी भाग्य रेखा। ठीक है, हम खोज रहे हैं नौकरी कब लगेगी। तो नौकरी बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करती है। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है मस्तिष्क, आपका मन कैसा है, आपका दिमाग किस लेवल का है। उसके बाद ये भाग्य रेखा, भाग्य रेखा कैसी है, और उसके बाद ये सनलाइन, सूर्य रेखा कैसी है, और शनि पर्वत। तीन चीजें प्रमुख होती हैं, मैं लिखकर बताई देता हूं आपको। सबसे पहले आपके हाथों में भाग्य रेखा है अथवा नहीं, सबसे ज्यादा ये नब्बे प्रतिशत जो है प्रभाव डालती है आपके जॉब पर। उसके बाद सूर्य रेखा, ये दस प्रतिशत प्रभाव डालती है भाग्य के हिसाब से। मस्तिष्क रेखा ये पचास प्रतिशत संभावना बनाती है हमारे नौकरी की। ठीक है, बहुत सारी चीजें हैं, मैंने यहाँ प्रमुख चीजें नहीं हैं। तो आप अपने हाथों में सबसे पहले आपको ये देखना है, आप बहुत सारी मेहनत कर चुके हैं। मैं यो नहीं कह रहा कि केवल हाथों में रेखाएं होने से नौकरी मिलती है, मेहनत तो काफी जरूरी है। जैसे गाड़ी में दो पहिए होते हैं ना, ठीक वैसे ही मेहनत और भाग्य दोनों मिलकर ही हमारे जीवन को आगे बेहतर बनाते हैं। तो आप काफी मेहनत कर रहे हैं, बहुत तैयारी कर रहे हैं, फिर भी आपका भाग्य काम नहीं दे रहा, तो उस स्थिति के लिए मैं आपको ये समझा रहा हूं थोड़ा सा। केवल आप अपनी जिज्ञासा शांत कर सकते हैं इनसो। तो अपनी भाग्य रेखा देखिए, जिन व्यक्तियों के हाथों में ये भाग्य रेखा बिल्कुल साफ और यहां नीचे हथेली से निकलकर सीधे चलते हुए यहां सन के क्षेत्र तक जाती है, उंगली पर नहीं चढ़े, यहां सन पर्वत के नीचे तक जाए भाग्य रेखा साफ हो, टूटी फूटी ना हो। अच्छी भाग्य रेखा जिन हाथों में होती है उन व्यक्तियों के जीवन में नौकरी के नब्बे प्रतिशत से ज्यादा योग होते हैं। ठीक, मस्तिष्क रेखा जिन व्यक्तियों के हाथों में सीधी मस्तिष्क रेखा होती है, ना तो ये नीचे की तरफ ज्यादा ना ये ऊपर की तरफ, सीधी मस्तिष्क रेखा वाले व्यक्ति बहुत ज्यादा मेहनती और पॉइंट टू पॉइंट काम करने वाले होते हैं। वो वही करते हैं जो वो कहना चाहते हैं, वो अंधविश्वासी नहीं होते, भावनाओं में नहीं बहते, हकीकत में जीने वाले व्यक्ति होते हैं। तो यही व्यक्ति जीवन में कुछ कर पाते हैं जे जो अपना उद्देश्य बना के चलते हैं कि मुझे ये करना है। तो जिन व्यक्तियों के हाथों में ये मस्तिष्क रेखा सीधी होती है उन्हें भी नौकरी जो है जल्दी मिलती है। आखिर में सूर्य रेखा, सूर्य रेखा दस प्रतिशत हाथों में ही मिलती है तो ये सूर्य की उंगली से नीचे को निकलते हुए जितनी बड़ी बिना टूटी फूटी होगी उतनी ही ज़्यादा बेहतर। अगर ये साफ है तो व्यक्ति को आईएएस या पीसीएस स्तर की नौकरी भी मिल सकती है। तो ये तो इंडिकेट हो गए कि आपको मिल सकती है, लेकिन आपके प्रश्न होते हैं किस उम्र में मिलेगी। तो देखिए, वैसे तो बड़ा कठिन है ये सवाल का जवाब देना कि किस उम्र में मिलेगी। इसका निर्णय होता है भाग्य रेखा से कि आपकी भाग्य रेखा किस स्थिति में जाकर आपकी जीवन रेखा से टच हो रही है या जीवन रेखा से निकल रही है। बहुत से हाथों में जीवन ये भाग्य रेखा जो वाली है यहाँ से निकलती है, यहाँ से इस तरीके से ऐसे निकलेगी। बहुत से हाथों में ये यहाँ से निकलती है इस तरीके से ऐसे ऊपर तक चली जाती है, और कुछ हाथों में ये नीचे से ही होती है। तो जीवन रेखा इधर से हम संभालते हैं, लेकिन भाग्य रेखा इधर से। तो इसे आप 10 बराबर भागों में बांट लिए, जीवन रेखा को एक धागा लीजिए, ऐसे रख लीजिए और उसमें 10 जो है बराबर डॉट बना के इसे बांट लीजिए इस तरीके से, ठीक है। तो जीवन रेखा और भाग्य रेखा का जहां पर मिलन हो रहा है, अगर किसी व्यक्ति के जीवन में ये शुरू से ही मिली है भाग्य रेखा और जीवन रेखा, तो वह व्यक्ति पुश्तैनी पैसे वाला है, पारिवारिक रूप से ही उसके पास पैसा है, उसे दूसरे माता अपने माता पिता का पूरा सहयोग मिल रहा है। ये भाग्य रेखा अगर यहां आकर मिली तो 10, 20, 25 साल में आपकी जो है नौकरी लगने के योग हैं या भाग्य परिवर्तन के योग हैं। इससे ऊपर 30, 35, अगर 35 के आसपास पहुंच रही है तो आपकी जो भाई नौकरी मिलने की जो समय है वो 25 से 30 या 35 के आसपास है। 30 और 35 के बीच में है तो 30 और 35 के आसपास है, और अगर उससे पहले है तो उसी तरीके से आप समय का निर्धारण कर सकते हैं कि किस समय आपको जो है नौकरी मिलेगी या भाग्योदय होगा। तो इस तरीके से आप थोड़ा अनुमान लगा सकते हैं। वैसे जीवन में मेहनत और भाग्य दोनों के सहयोग से ही जो है नौकरी या भाग्योदय होता है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके हमें बताइएगा। धन्यवाद इन्हीं शब्दों के साथ। जय श्री कृष्ण।